मेरे प्रियों येश्वी मसी के नाम से आपको मेरा प्यारा नमस्कार प्रभु येश्व कितना बला है हमसे कितना प्यार करता है हमसे प्रती रोज बात करते हैं, हमको धायरे देते हैं, हमारा संग वो रहते हैं इसलिए कहते हैं, रोज प्रभु के साथ चलने की आदत को बनाईए ये इश्यू को मानने का मतलब धरम परिवर्त नहीं है, वो एक experience है सर्वशक्तिमान प्रभु के साथ एक अनुबव है आकाश और पृतिवी का सरजनहार परमेशक साथ जीवन बिता रहे हैं इश्यू किसी को दरम परिवत नहीं करता, दिल में जगा दो, मैं तुमारे संग रहूँगा येश्यू किसी के साथ जब अजस्ति नहीं करते हैं, नहीं मानेंगे तो वो दूर हो जाते हैं यदि आप चाहते हैं येश्यू के साथ जीवन बिताना है, तब आपका जीवन अराम से बदलेगा उनके साथ चलने में क्या होगा मालुमें एक अद्भुत काम होगा एक बक्त इस प्रकार वो करता है देखियेगा तो यह से आच 26 की नववा वचन में देखेंगे तो रात के समय मैं जी से तरी लालसा करता हूँ मेरा संपूर्ण मन से यतन के साथ तुझे डूड़ता है हे प्रबु मेरी आत्मा तुझको रात में डूड़ता है यतन के साथ धड़के उठके मैं तुझे डूड़ता हूँ प्रबु परमेश्र के साथ प्रती दिन चलने के समय रात में अपने हाप से परमेश्र को आप सुती करेंगे है प्रबू तु मेरा दिन बर साथ दिया है सारे परिशानी में तु मेरे संग रहा है प्रबू कभी कभी ऐसे होता है रात में प्रात्ना करके सो जाएंगे सोचते हैं लेकिन प्रात्ना कभी बंदी नहीं होता है परमेश्तिर की उपस्तिति में आत्मा में भर भर के आनन्द से प्रात्ना करते हैं क्योंकि बहुती आनन्द होता है उनकी प्रात्ना में सुबह उड़ते ही अपने आप से आपका मन परमेशर को डूढने के लिए वो सुरू हो जाता है प्रभु को स्तुति करेंगे परमेशर को कोजेंगे परमेशर के साथ जीना एक wonderful एक life है भाई अनुबह करने से मालूम है छक्कर देखने से ही आपको मालूम है रात में सोने से उनके उपस्तिति को सुबह उटने से ही सिंताएं बर के मैं क्या करूँगा ये बाते हैं आपका मन में आएगा ये शु मेरे साथ है आपकी आत्मा उनको डूंडेगा सुबह उटके प्रातना करने से और आपकी प्रान आत्मा प्रभु को डूंडेगा आत्मा में आप मैसुस करेंगे प्रती दिन परमीशर की वानी को अपनी आत्मा में मैसुस करेंगे आपका आत्मा बहुत प्यासा के साथ प्रभु को डूंडेगा मेरे प्रबु से मैं बात करना है अपने आप से आत्मा में आपको प्रेयर ना मिलेगा जब बाइबुल पढ़ेंगे तो उसकी उपस्तिति से आप बहुती कुशी और आनंद को मैसूस करेंगे प्रति दिन आनंद है ये समस्या के लिए क्या करें ये समस्या के लिए वो क्या करें इस प्रकार आप कभी नहीं सोचेंगे प्रभू आपका साथ है ना सारी बातों को प्रभू चिंता कर लेगा इस प्रकार की विस्वास आपके जिवन में आ जाएगा तड़के उटके परमेशर को आप क्या डूंड रहें डूंडने से यह पता चलेगा इश्यू को आप डूंड रहें वो आपका साथ आने से आपके आत्मा में प्रान में बदलावट आएगा आपके आत्मा में परमेशर इश्यू को खोजेंगे आपका सरीर में परमेशर की उपस्तिती आपके चेरा में एक रोनो को आप देखेंगे यशु के साथ जीना कितना कुशी की भात है क्या बोर में उटके परमेशर को डूंडे हैं परमेशर के यतन से डूंडे हैं सेल्फोन को वाटसब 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 वाटसबूक को देख देखे समय को सुबह तक बोर में आप वियर्थ करते हैं हो सब नई चाहिए इश्युक का उपस्तिती सुबह सबह उटकर फोन पर मत बैटेगा कौन मेरे लिए मेसेज बेजा है ये सारी संसारी बातें आपको गलत रूप से आपको अगवाई करके ले जाएगा हो सब बाद में पहला ये गंटा प्रभू के लिए दे दीजे प्रातना करने के बाद सेल्फोन में आके देखेगा तो परमेश और वो सारी समस्या के लिए आपको अगवाई करेगा किस के लिए क्या जवाब देना पार्मेश रगवाई करेगा कुशी के साथ रहेंगे क्यों आपको गबराना है इसलिए ये ये शुकसाथ जीने के लिए अपने आपको अरपन करके सोंपिएगा सुबह आपका आत्मा प्रभु ये शुमसी को डूंडेगा देखिया का तो उसको एक्सपिरियंस करके देखेगा पता चलेगा मैं चक कर देखा अनुबह किया इसलिए मैं आपसे बातें बांट रहा हूँ एक किसी दांद को नहीं बांट रहा हूँ यहां पढ़ लिया वहां पढ़ लिया बोलके मैं आपको सिच्छा देने के लिए नहीं आया है एक्सपिरियंस प्रभु के साथ जीने का जीवन आज आप आरपन करेंगे अपने हाथों को प्रभु की हाथ में देना ये प्रबु मेरे हाथ को आपके आत में मैं सौंप रहूँ मैं आपका साथ रहना है तेरी वानी को मैं सुनना है प्रबु हे पिता ये बेटा ये बेटी अपने हाथों को आपके आत में सौंप रहें आपका साथ रहने के लिए इनी के लिए कुर्स पर तुने लगु बहाया प्रबू इनको गरहन कीजिए लहु से दोईए इनसे भात कीजिए अगवाई कीजिए यतन से डूणने के लिए प्रबू जी एक प्यासा को इन पर उटपन कीजिए आपके साथ जीने की जीवन में आनन इनको दीजिए इश्व मस्य के नाम से प्रात्ना को मानते हैं आमेन आमेन